हलो दोस्तों स्वाइब है आपका डी मार्केटिंग बॉल में मेरा नाम है अभिशेख दोस्तों आज की वीडियो का हमाया टॉपिक है हाउ तो ग्रो यूटूब चैनल इन 2020 तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको पूरा डीटेल नो बताऊंगा अगर आपने एक नया चैनल स्टार्ट किया है तो उसे कैसे ग्रो करना है 2020 में तो दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लेज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को दबारा बिल्कुल मत बूलिए क्योंकि इससे मेरे आने वाले हार वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों आज का वीडियो उन यूट्यूबर्स के लिए जिनोंने अभी अभी चैनल स्टार्ट किया है या फिर कुछ ऐसे यूट्यूबर्स जिनके 100 या 200 सबस्क्राइबर्स भी कंप्रीट नहीं हुए बेड़े यूट्यूबर्स भी सुन सकते हैं अगर वो चीजे नहीं कर रहे हैं तो करना स्टार्ट कर सकते हैं भी फरक बहुत जल्दी देखने को मिल सकता है तो आज की वीडियो में हम टाइटल या टैक्स की बात नहीं करेंगे क्योंकि इस पर मैं डीटेल में बड़े बड़े वीडियोज बना चुका हूँ उन दोनों वीडियोज के लिंक्स में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो वहाँ से आप जाके उन वीडियोज को देख सकते हैं तो आप टैटल और टैक्स से बारे में पूरा डीटेल आपको मिल जाएगा लेकिन आज की वीडियोज में बैसिकली मैं कुछ ऐसी बाते बताने जा रहा हूँ जो बाते अगर आप यूस करते हैं अपने वीडियोज में तो गाइस लोग टर्म में आपको काफी फायदा हो सकता है और यह सिर्फ वीडियोज में यूस नहीं करना है यह आपको अपने चैनल पर भी करना है पूरे ओवर और सारे चैनल पर भी करना पड़ेगा ताकि आपका चैनल जो है वो लोग टर्म में आपको जादा व्यूस दे तो गाइस हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे कि हम जो वीडियो अप्लोड करते हैं उन वीडियोज का आपको टाइमिंग में आपको बता देता हूँ सबसे इंपोर्टन बात टाइमिंग होती है और इस टाइमिंग का काफी सारे लोगों ने आपको पहले भी बताया होगा लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंस यह है कि अगर आप अपना चानल स्टार्ट करते हैं और पहला वीडियो आप अप्लोड करते हैं तो आपको टेंशन लेने की जरूत नहीं आप कभी भी अप्लोड कर सकते हैं आपको पता है कोई वीडियो पे नहीं आदे लेकिन अगर आप फिस बजे बात अपना वीडियो अप्लोड करते हैं तो आपके सबसे ज़ञादा वीउस आरे के चांसे से और इस टीज को आपको lifetime मेंठेन रखना है आप इस टाइम को change मत किजिए क्योंकि कोई भी changes जाते है न वो habit में कभी भी कोई change आता है तो उससे कुछ ना कुछ हमारे health में जैसे फरक पड़ता है जैसे हम रोज सुबह अगर नाते हैं और किसी एक दिन नहीं नाते हैं तो हमें खराब लगता है तो वैसे ही अगर आप YouTube channel पे भी अगर आप वीडियो के timing को बार बार change करते हैं तो उससे भी आपके channel के growth में परक पड़ सकता है हो सकता है जन्दी grow हो जाए या फिर हो सकता है growth दीरे हो जाए तो guys इस वज़े से शुरू से ही एक pace maintain कीजिए यानि एक speed maintain कीजिए और उससे वो आप कर सकते हैं आपके video upload के time से अगर आप रोज 6 बजे video upload करते हैं तो मेरे हिसाब से ये best time है video upload करनेगा तो guys इस वज़े से क्योंकि यह होता क्या आना जो लोग office में काम करते हैं उनके 6 बजे चुटी हो जाती है तो 6 बजे बाद अगर आप video upload करते हैं उनके लिए देखना easy होता उनके पास जब notification जाता है तो उस notification को वो skip नहीं कर देते हैं उनके ज़्यादा chances रहते हैं कि वो उस notification पर click करें और आपका video देख ले तो guys आप 6 बजे video upload करने की कोशिश करें और guys यह जरूरी नहीं है कि आप 6 बजे upload करें आपको every time set कर सकते हैं लेकिन उस time को आपको maintain करना है आपको सारे videos उसी time पर upload करना है चाहे आप कभी आपका video ऐसा topic पर हो जो बताना जल्दी हुमलब आपको उस video को जल्दी बताओगे तो यह आपको views बिलेंगे ऐसे भी कुछ videos होते हैं मैं तो कहता हूँ आप उन videos को भी उसी time पर upload कीजिए जिस time पर आपके channel पर आप videos upload करते हैं तो guys तो आपको एक time fix करना है और उस time को अगर आप हो सके तो अपने channel art पर भी set कर दें ताकि लोगों को पता चल जाए कि आप अपने channel पर videos इसी time पर upload करते हैं आपके subscribers को तो पता होंगे ही होंगे लेकिन जो नए viewers आते हैं आपके channel पर उनको ही पता चल जाएगा कि आप video किस time पर upload करते हैं तो guys इससे बहुत ज़्यादा benefit होता है अपने channel को long term में मैं सिर्फ long term बाते कर रहा हूँ आज video upload करते हैं आद आपको benefit मिलना शुरू हो जाएगा ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं कहा रहा हूँ दोस्तो long term में आपको फायदा होगा दो तीन महीने बाद आपको लगने लएगा कि आपका channel ग्रो हो रहा है और दोस्तो अब हमारा दूसरा tip है यह भी एक long term process है तो guys दूसरा tip ऐसा है जो मैं खुद भी apply नहीं कर पाता हूँ guys वो है यह है कि regular वीडियो upload करना guys regular का मतलब ऐसा नहीं कि daily upload करना है या फिर आपको alternate upload करना है या फिर आपको तीन दिन में एक बार करना है आपको हर week में एक बार करना है हर मैंने में एक बार करना मैं यह बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ कि आपको अपने जो subscribers है उनको आपको पहले clear कर देना है कि आप वीडियो किस दिन upload करोगे और आपको उस दिन upload करना है अपने वीडियो को आपके उपर से जो बरोसा है वो उड़ जाता है मतलब सबसे पहले था आपको उनको बताना है कि आप वीडियो कब upload करते हो यह चीज भी आपको अपने चैनल आट पे लिखना पड़ेगा और आपके हर वीडियो में आपको कोशिश करना इस चीज के बारे में आप बोलो ताकि आपके जो नए वीवर्स आरे जो आपके चैनल आट को नई देख रहे हैं उन्हें भी पता चल जाए कि आप वीडियो कब upload करने वाले हो क्योंकि हो सकता है कि कोई-कोई वीडियो ऐसे होते हैं जो बहुत अच्छे बन जाते हैं और लोगों को बहुत जादा पसंद आ जाते हैं तो उस वज तो लोग दीरे-दीरे बोर होने लग जाएंगे तो guys, आप उसको end में बोल देजे, चलेगा काफी सारे लोग आपकी वीडियो को end तक देखते हैं उन्हें पता चल जाएगा और जो लोग आपकी वीडियो को end तक नहीं देखते हैं most cases में वो आपके चैनल को subscribe भी नहीं करते हैं तो guys, इस वज़े से मैं आपको कहरा हूँ कि हर वीडियो में आपको अपने day और time यह आपको बताना है और अपने channel at में भी इसको mention करना है आपको और यह चीजे यह आपको हमेशा करते रहना है lifetime करते रहना है कभी भी आपको चोड़ना है अगर आपको लग रहा है कि हाँ, अब मेरे वीडियो उस पर अच्छे कासे views आने लग गए है तो अब मुझे यह सब करने की जरूत नहीं है मैं जल्दी कोई भी वीडियो अप्रोड कर दूँग अब मेरे views आ जाएंगे तो गैस ऐसा नहीं है growth सब की रुख सकती है कभी भी कम हो सकती है, रुख सकती है तो गैस शुरू से आप जो चीज़ लेके चल रहे हो उसको end तक लेके चलो चाहे result आया, चाहे नहीं आया क्योंकि एक दिन ऐसा आता है YouTube में जब सबका वीडियो बाइरल होता है तो गैस उस वीडियो के आने तक आप वेट करें उस वीडियो के आने तक आप पेशेंस रखें और ये दोनों चीज़े आप करते रहें अब हम बात कर लेते हमारे थर्ड टिप की यह भी एक long term process है यहां पर आपने सुना होगा काफी सारे YouTubers जब अपना वीडियो स्टार्ट करते तो बोलते है सब्सक्राइब करें अगर आप एक नए यूटुबर है आपने अभी यह भी चैनल स्टार्ट किया है तो आपको शूरू में तो बोलना ही है end में भी बोलना है लेकिन अगर आपका वीडियो engaging है मतलब आप अपने वीडियो में कुछ ऐसा सिखा रहे है जो लोगों को end तक देखना है तो guys बीच-बीच में आप कहीं उपर छोटा सा side में कहीं नीचे से आप अगर मेरे वीडियो में ध्यान रखेंगे तो जैसे अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको लिखा हुआ रहा है प्लीज सब्सक्राइब तो guys इस तरह से आप अपने चैनल में बीच-बीच में यह प्लीज सब्सक्राइब या फिर सब्सक्राइब फो more ऐसा कुछ वीडियो भी आपको पसंदाए वो लाइन आप लिख सकते हैं लेकिन लोगों को आप बताए कि चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप उनको वीडियो अच्छा लग रहा है के और खराब लगा तो अब भी देखके निकल जाएंगे यहां पर आपको बोलना है कि सब्सक्राइब करें या फिर लाइक करें या डिसलाइक करें जो भी है जो भी करना चाहते हो आपके वीडियो में एंगेजमेंट आनी चाहिए यह सबसे ज़्यादा इंपोर्टन है और यह बात हुई सब्सक्राइब कराने कि बीच बीच में आपको बोलना नहीं है आपको खाली एक नीचे जैसे अभी आइनिमेशन आप देख सकते हैं नीचे प्लीज सब्सक्राइब लिखा हुआ रहा है वैसे आप कर सकते हैं कोई भी वीडियो डिटिंग सॉफ्वेर अगर अगर आप यूज करते हैं तो सब में यह ऑप्शन होता है और अगर नहीं होता है तो अब अलग से इमेज बना लीजे और उसको अपने वीडियो के बीच में आप सैट कर सकते हैं तो गाइस इससे आपके सब्सक्राइब रकाउंट में ग्रोध जरूर होगी और इसके अला अपरालाट जो scene है और यह हम लोग का एक बहुत बड़ा मीत होता हुँ हम सोचते हैं कि शेर करने से views आते हैं guys share views के लिए नहीं करते हैं यह अच्छी बात है लेकिन share हम करते हैं engagement के लिए like, dislike, share, comment ये सब कुछ एक engagement होता है अगर YouTube ये देखता है कि कितने लोग आपके वीडियोस में आके share का button पे click कर रहे हैं अगर आप शुरूब में share करते थे और आप आपने share करना बंद करते हैं क्योंकि views नहीं आते हैं तो guys ये बहुत गलत बात है share button पे click कितनी बार होता है ये YouTube देता है और इस वज़े से आपके वीडियोस को rank करते हैं कितनी बार लोगों ने share किया है, कहां कहां share किया ये सब चीज़े YouTube देखता है, उससे views कितने आते हैं ये बिल्कुल भी आपको नहीं देखना है आप लोगों को कह सकते हैं कि आपके वीडियोस को share करने के लिए अगर आप खुद अपने वीडियोस को share करते थे और अब नहीं करते हो तो guys फिल से share करना start कर दो आपके घर में अगर सबके पास एक Facebook account है सबके पास एक Twitter account है या फिर LinkedIn account है, कोई भी account हो तो उन सब वीडियोस में अगर आपके parents, आपके relatives अगर आपके वीडियोस को share करते हैं तो guys आप देख सकते हैं एक या दो मेने में आपको काफी अच्छा result मिलना शुरू हो जाएगा अगर आपके एक मेने में अभी 10,000 views आते हैं तो guys आप देखेंगे तीन महीने बाद आपके एक महीने में आपको 20,000 views मिलने शुरू हो जाएगे 20,000 आप एप्रोक्स मानके चले है हो सकता है इससे भी जाधा मिले 30,000 भी मिल सकते हैं और किसी के 10,000 के 15,000 ही हो यह मैं एक एप्रोक्स बता रहा हूँ शुरू में subscribe का क्यों बोलते हो यह आपकी जरूरत है तो आपको बोलना है 20,000 भी में आप नीचे टाग ऐसा ला सकते हैं जिसमें प्लीज सब्सक्राइब लिखा हुआ है शेर करने को आपको बोलना है लाइक करने को आपको बोलना है हर चीज के लिए आपको बना नहीं तो क्या होगा लोग करना चाहते हैं लेकिन फिर भी वो करेंगे नहीं क्योंकि उन्हें याद नहीं आएगा कि यार वीडियो को लाइक भी करना है या सब्सक्राइब भी कर सकते हैं हम चैनल भई यह आपको बोलना है तब भी उन्हें पता चलेगा तो guys यह थर्ड टिप था और यह भी आपको long process में फायदा दिलाएगा guys अब हम बात करने जा रहे हमारे सबसे important four tip के बारे में guys यहाँ पर हम बात कर रहे हैं description की guys अगर आप हो सके अगर आपको पास time है तो guys आप description को कभी खाली मत छोड़े लोग मैं खुद भी अपने description में title copy paste करता था पहले एक time पे और उसके बाद मैं अपने बाकी पूरे description को खाली छोड़ देता था तो इस वज़े से उसने मेरे views कम आते थे मुझे ऐसा लगा और उस से जादा लिखने के लिए जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि सब कुछ में वीडियो में ही बोल देता हूं तो guys तो description आप लिखना start करते हैं इसमें आपको जितना benefit मिलेगा उतना आपको पिछले बताया हुए किसी भी technique से उतना benefit नहीं मिलेगा जितना आपको इसमें मिलता है guys description बहुत ज्यादा important है काफी सारे लोगों ने आपको यह बताया होगा कि description लिखने से Google पे आपके वीडियो रैंक होते है guys Google पे आपके वीडियो रैंक होते है लेकिन वो सिर्फ description लिखने से नहीं होता है उस वीडियो पे जब views भी आएंगे तब जाके Google पे वीडियो रै नहीं होते है उससे views भी आना जरूरी लेकिन अगर आप description लिखेंगे ही नहीं तो views से भी आपके वीडियो गूगल पर रैंक बने वाले नहीं तो यह एक benefit है लेकिन guys मैं क्या कह रहा हूँ अगर आप हर वीडियो के description लिखने आप Google के बारे में बूल जाईए आप Google से आपक ज़्यादा फरक पढ़ने वाला है आपके views पर आप हो सकता है first day जब आप उतना वीडियो अप्रोड करें तब हो सकता है उससे views ना है लेकिन long term में आप देखेंगे 10-15 दिन बाद आपके उस वीडियो पर दीरे-दीरे views आने शुरू होँगे क्योंकि क्या हुआ वो description को Google क फ्रेच करने में टाइम लगता है YouTube को description को fetch करके उसे rank करवाने में टाइम लगता है तो आप भूल जाएए वीडियो बनाइए टाइटल, description, tags अब लिखें description में कम से कम 200 word आपको लिखना है 200 word से कम आप लिखते तो वो एक तरह से खाली ही होता है क्योंकि YouTube हमें जहाँ पर 10,000 words का limit दे रहा है वहाँ पर हम 200 word भी नहीं लिखेंगे तो guys वहाँ पर हमें कई ना कई में नुकसान हो सकता है तो इसलिए आप कम से कम 200 word से 200 character लिखना है आपको तो बहुत मामूली बात है आप लिख सकते है 200 character तो guys यहाँ पर आपको 200 characters का कुछ ना कुछ description आपको लिखना है जिसमें आपका title के keywords का कुछ variations होते हैं जैसे आपन कहते हैं YouTube SEO ठीक है तो वह आपन title में लिखते हैं तो आप description लिख सकते है YouTube SEO tutorial YouTube ranking factors YouTube ranking tutorial YouTube ranking यह सारी चीज़े title से मिलती जुती है लेकिन आपन title में इतना बड़ा तो नहीं लिख सकते हैं तो ऐसे कुछ चीज़ों को मिला के आपको description लिखना है किसी भी चीज को कभी copy मत करें आप अपने खुद से लिखें क्योंकि copy की हुई चीज़े तो बहुत पढ़िए Google पर YouTube पर तो आपको अपना खुद का description लिखना है कोशिश कीजिए जितना अभी आपको आता है आपको try करना है अगर आपको English में कुछ problem है तो आप उस तरह से थोड़ा कम लिख सकत पर जो मेरे एक दिन में चैनल पर 2000 व्यू आते थे अब मुझे जब से मैं description लिख रहा हूं मुझे 3000 व्यूस मिल रहे मेरे चैनल में पढ़ने तो guys यह चीज़े मैंने अपने वीडियोस में notice किया है अगर आप करते तो आप भी अपने वीडियोस में इन चीज़ों को notice कर सक है तब जाके वो उस चीज़ में expert बनता है तो guys यह मैं नहीं कह रहा हूं यह किसी बड़े आत्मी ने बला मुझे नहीं पता किसने का है लेकिन reality यह है कि अगर आप 10,000 गंटे तक किसी चीज़ में आप काम करते तो आप उस काम में expert बन जाते है ठीक है इस चीज़ को आपक आपको clear किया कि share करने से views नहीं आते है share करने से YouTube को message मिलता है कि लोग इस वीडियो को share कर रहे है इस वीडियो में कुछ ना कुछ दम है तब ही share कर रहे है उससे views कितने आते है कोई बिल्कुल भी matter नहीं करता है share करना जदा important है तो guys यह सारी चीज़े आपको अपने mind में र सकते हैं अपने वीडियो के राइट सेर में या तो यहां या फिर यहां आप देख लेना क्योंकि अभी मैं camera के सामने खड़ा तो मुझे direction पता है लेकिन जो भी यह नीचे के साइड एक branding का option आता watermark मिलता है आपको वहापर आप एक subscribe button अपने चैनल का logo add करने की बजाए का एक और option मिल जाए बाकी तो आप बोली रहे हैं तो गाइस यह सारी चीज़े अगर आप follow करते हैं तो आपको benefit जरूर होगा long time में तो दोस्तों उम्मीदें यह वीडियो को पसंद आया होगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए शेर भी कर दीजिए और अगर आपने अभी तक के शैनल को subscribe नहीं है तो प्लेज शैनल को subscribe कर लिजिए और bell icon को दबाना बिल्कुल मत भूलिए क्योंकि इससे मेरे आने वा सबसे पहले आपको मिलेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही देखने के लिए आपका बहुत बहुत अन्यवाद